हमने देश को महा गोटानों और आतंकी हमलों के खौप से मुक्ति दिलाई हैं। पुरा देश मानता है हमने गरीब और मिडल कास का जीवन बहतर करने का प्यास किया है। लेकिन जो लोग सोचते हैं यह बहुत हो गया। ऐसा सोचने वालों को मैं एक पुरानी घटना जुरूर बताना चाहूँगा। एक बार एक बहुत बड़े नेता मुझे मिले। प्रदान मंतुरी पत्त के दूसरे कारहेखातay मोदी जी प्रदान मंत्री बनना बहुत बड़ी बात है आप बन गए। उआ पने इतने दसरतों संगठंका भी कॉमा कर लिया। मुख मंती के रुप में भी इतना लंबा शमय रह चुके। प्रधान मंत्री में भी दूबारा आ गए। राजनीती के पुराने अनुभवों से थी। लेकिन साथियों हम राजनीती के लिए नहीं राष्ट्र नीती के लिए निकले हैं। हम तो छत्रप्रती सिवाजी महाराज को मानने वाले लोग हैं। जब छत्रप्रती सिवाजी महाराज को राजा बेशेक हुआ। तो उन्होंने ये नहीं किया कि अपको छत्रप्रती बन गए, सत्ता मिल गए, तो चलो उसका आनूं दलो। उन्होंने अपना मिशन जारी रखा। ऐसे ही उनसे प्रेणा ले करके, मैं अपने सूक बैभव के लिए जीने वाला व्यक्ति नहीं हूँ। मैं बीजेपी सरकार का तीसरा ताम सत्ता भोग के लिए नहीं मांग रहा हूँ। मैं राश का संकल पर लेकर निकला हुआ वेकती हूँ। अगर मैं अपने घर की चिंता करता हूँ, तो आज करणों गरीबों के घर नहीं बना पाता। मैं देश के करणों बच्चों के भविश के लिए जीता हूँ, जागता हूँ, जूचता रहता हूँ। देश के करणों युवाँ, करणों बेहनों बेटियों, करणों गरीबों का सपना ही, मोदी का संकल्प है। और इस संकल्प की पुर्ति के लिए ही, हम सब सेवा भाव से, दिन रात एक कर रहे हैं। दस वर्सों में हमने जो हासिल किया, साथियों, वो तो एक बढ़ाव मात्र है। मंजिल तक पहुंचने का एक नया विश्वास है।